Hello students, welcome welcome to IFAS Aptitude. तो मैं आप सभी के सामने एक परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का प्रीवियस ईयर में पूछा गया फिजिकल साइंस में सवाल CSIR NET के अंदर, उसको पहले हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत ही बेहतरीन सवाल है और बहुत ही बेहतरीन टॉपिक भी है। इससे दो से तीन सवाल पूछे गए थे उस पर्टिकुलर शिफ्ट के अंदर परमुटेशन कॉम्बिनेशन से, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो देखते हैं इस सवाल में क्या है। ध्यान से देखो यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। सबसे पहले तो आप इसको पहले पढ़ो। क्वेश्चन तो बस एक लाइन का है लेकिन बहुत ही जबरदस्त है। How many three digit number exist whose first and the last digit add to nine, यानी कि कितने ऐसे थ्री डिजिट नंबर पॉसिबल हैं जिसका पहला और लास्ट, यानी कि जो पहला डिजिट है और जो थर्ड डिजिट होगा, लास्ट होगा वो, उन दोनों को प्लस करके इन दोनों का जो सम है वो नाइन आता हो। तो कितने ऐसे three digit number maximum possible है। <coughs> तो जरा ध्यान से देखो, ठीक है। So the three digit number, so the three digit number will be this. पहला और लास्ट, पहला और जो लास्ट नंबर है उन दोनों को प्लस करके कितना आना चाहिए, नाइन आना चाहिए। <coughs> कैसे पॉसिबल है? बाकी बीच में कुछ भी आ सकता है। कुछ भी का मतलब zero one two three four five six seven eight nine, यानी कि इस वाली पोजीशन पे जीरो से लेके नाइन तक कितनी पॉसिबिलिटी है, देर आर टेन पॉसिबिलिटीज। जीरो से लेके नाइन तक कुछ भी आ सकता है बीच में, लेकिन पहले और लास्ट वाले प्लेस पे इसका सम नाइन होना चाहिए। तो कैसे कैसे पॉसिबल है नाइन आना? नाइन लाने के लिए हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो। अगर <clears throat> यहां पर वन होगा तो यहां पर कितना होना चाहिए, दैट मस्ट बी एट, क्योंकि वन प्लस एट नाइन होगा। अगर पहले प्लेस पे अगर टू होगा तो यहाँ पर सेवन होना चाहिए, थ्री होगा तो यहाँ पर सिक्स होना चाहिए, फोर होगा तो फाइव, फाइव होगा तो <clears throat> फोर, सिक्स होगा तो थ्री, सेवन होगा तो टू, एट होगा तो वन और नाइन होगा तो that must be a zero. ठीक है। <clears throat> क्या यहाँ पर जीरो और नाइन आ सकता है क्या? अगर यहाँ पर जीरो होगा तो यहाँ पर नाइन होगा, लेकिन पहले वाले प्लेस पे कभी भी जीरो नहीं आएगा। अगर पहले प्लेस पे जीरो आ गया तो हमेशा वो क्या होगा, that must be a what, two digit number, क्योंकि फर्स्ट प्लेस पर अगर जीरो आ गया तो फिर वो नंबर टू ही डिजिट माना जाएगा। इस बात का ध्यान रखना। अब देखो, मान लेते हैं अगर यहाँ पर वन आए, पहले वाले केस को ले रहा हूं, अगर यहाँ पर वन आए और यहाँ पर एट आए, पॉसिबल है। अब बीच वाले प्लेस में कुछ भी आ सकता है, zero one two three four five six seven eight nine, यानी कि अगर यहाँ पर वन और यहाँ पर एट आएगा तो बीच वाले प्लेस में दस पॉसिबिलिटी है। तो यानी कि कितने नंबर बन सकते हैं वहां पर, दस बन सकते हैं। लेकिन वन और एट की जगह अगर टू और सेवन आएगा, अगर टू और सेवन होता तो फिर से अगेन बीच में दस पॉसिबिलिटी होंगी, तो उसके भी दस डिफरेंट पॉसिबल केस हो जाएंगे। तो यानी कुल मिला के इसके दस पॉसिबल केस, इसके भी दस पॉसिबल केस, इसके भी दस पॉसिबल केस, तो कुल मिला के कितने केस हो जाएंगे, कितने पेयर हैं ये देखो, one two three four five six seven eight nine, नौ पेयर हैं। तो नौ पेयर होंगे तो नाइन्टी केसेस बनेंगे। There will be ninety such cases, तो there will be ninety such cases possible. तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन्टी, क्योंकि हर एक पेयर से कितने पॉसिबल केस होंगे, दस पॉसिबल केस होंगे, क्योंकि वन और एट होगा तो बीच में एक से लेके दस तक कुछ भी हो सकता है, एक से लेके नौ तक कुछ भी हो सकता है, तो ऐसे ही नौ बार होगा, यानी कि ninety will be the right answer. तो यहाँ पे नाइन्टी ऐसे थ्री डिजिट नंबर पॉसिबल है। तो इसी तरह के क्वेश्चन जानने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि पार्ट ए बहुत ज़्यादा <laughs> इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के स्कोर को बूस्ट अप करने के लिए, ठीक है। तो पंद्रह क्वेश्चन का मतलब है तीस नंबर, तो तीस नंबर का मतलब है आपका सिलेक्शन जेआरएफ के अंदर विद अ गुड रैंक, ठीक है। तो पार्ट ए को अंडरस्टिमेट कभी भी नहीं करना है। <clears throat> बाकी इसी तरह के और भी क्वेश्चन जानने के लिए, इसी तरह के और भी कंसेप्ट जानने के लिए आपको यहाँ पर जुड़ सकते हो एप्टीट्यूड के एक फ्रेश लाइव बैच के अंदर, जो कि अभी स्टार्ट हुआ है दो दिन पहले सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर से। तो एक महीने के अंदर हमारा टारगेट है कि सारा का सारा एप्टीट्यूड कवर हो जाए और बहुत ही बेहतरीन प्रिपरेशन हो आपकी, जिससे कि आप दिसंबर को अगर टारगेट कर रहे हो तो अभी से बहुत मेहनत करके इस बैच में मैं करवाता हूँ मेहनत सभी से, ठीक है, सभी से क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूँ वन टू वन। <laughs> तो यहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए, जिसपे जो भी आपके डाउट्स होते हैं तो आप वहाँ पर चैट सेक्शन में पूछ सकते हो। वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि आपकी तरह ही टारगेट कर रहे हैं, बिल्कुल सीरियस होकर पढ़ते हैं, तो इसमें ज्वाइन हो जाइए। जस्ट एट सिक्स नाइन्टी नाइन आपको वहाँ पर I F S thirty coupon code लगाना है, ठीक है। अब कैसे इसको करना है ये मैं पूरा प्रोसीजर आपको बता दूंगा, लेकिन अगर आप नए स्टूडेंट हो IFAS ऐप के ऊपर तो उनके लिए पहले मैं ये कहूँगा कि भाई आप IFAS की ऐप पर पहले जाके जुड़ जाइए। IFAS की ऐप से जुड़ने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है और IFAS टाइप करके IFAS का ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लेकिन जब आप उसको ओपन करोगे तो वहाँ पे थोड़ा सा छोटा सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, उसको करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना नंबर यहाँ पर डालना है। सबसे पहले आपका नंबर पूछा जाएगा और सेंड ओटीपी का ऑप्शन आएगा, तो आप जैसे ही उस पर सेंड ओटीपी करोगे तो वहाँ पर आप <laughs> अपना नंबर के साथ वहाँ पर <coughs> अपना जो ओटीपी है वो आप वहाँ पर फिल कर दोगे। तो जैसे ही अगर आप ओटीपी फिल करते हो तो यहाँ पर वेरीफाई कर देना। वेरीफाई करने के बाद आपसे दो तीन चीज़ें पूछेगा कि भाई आप किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो। सबसे पहले पूछेगा आपका नाम क्या है और आपका सब्जेक्ट। आप एप्टीट्यूड के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हो, पार्ट ए को प्रिपेयर कर रहे हो, तो भाई CSIR aptitude वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। चाहे आप लाइफ साइंस से हो, केमिकल से हो, मैथमेटिकल से हो, फिजिकल से हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप वहाँ पर डाल देना CSIR aptitude वाला सेक्शन, उसमें पांच टैब होंगे, तो पांचवा टैब होगा आपका CSIR aptitude, ठीक है। जैसे ही आप एप्टीट्यूड वाले पे क्लिक करोगे फिर प्रोसीड कर दोगे। प्रोसीड करने के बाद आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर ली, तो आपने वहाँ पे लॉगिन एक्सेस ले लिया। मैं ये मान के चलता हूँ आप लॉगिन तक तो आप पहुँच जाओगे। फिर किस तरह से कोर्स को अवेल करना है और बहुत सारे फ्री कंटेंट की प्रैक्टिस आप कर सकते हो। मॉक टेस्ट बहुत सारे हमने यहाँ पर वेबसाइट पे डाले हुए हैं। तो चलिए मैं आपको सीधे वहीं पे ले जाता हूँ। तो फिर हम आ गए IFAS की वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। तो ये आपका इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ से आ, इस वाले सेक्शन, अकाउंट वाले सेक्शन से सीधे सीधे आप डैशबोर्ड पे जा सकते हो। डैशबोर्ड पे जाओगे तो यहाँ पर ऊपर जो कॉलम मिलेगा आपको CSIR NET वाला, इस पर क्लिक करोगे और सबसे पहला CSIR NET, यहाँ पर देखोगे पांच टैब आपको दिख रहे हैं। इसमें से आपको CSIR aptitude वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हो <coughs> पाँच सेकेंड वेट करना है और आपको यहाँ पर लाइव ऑनलाइन क्लासेस का जो सेक्शन है ये मिल जाएगा। ऑनलाइन कोर्स के अंदर आपको व्यू डिटेल पे जाना है। व्यू डिटेल पे जाओगे, ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि लाइव क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, वो स्टूडेंट जो कि रिकॉर्डेड लेक्चर्स देखना चाहते हैं, जिनको समय नहीं मिलता कि भाई अपने अकॉर्डिंग वो रिकॉर्डेड लेक्चर्स को देख पाएँ, उनके लिए यहाँ पर रिकॉर्डेड कोर्स भी मौजूद है। दो ऑप्शन है उनके पास, एक तो प्योर इंग्लिश और दूसरा इंग्लिश, जिसमें हिंदी और इंग्लिश मिक्स रहेगा, तो उनके लिए ये वाला कोर्स है, और बाकी जो प्योर इंग्लिश है वो इस तरह से कोर्स है। तो व्यू डिटेल वाले सेक्शन पे क्लिक करके आप इसको अवेल कर सकते हो। लेकिन बात कर रहे हैं हम यहाँ पर लाइव क्लासेस वाले स्टूडेंट्स के बारे में। तो लाइव क्लास वाले जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। ये केवल वन मंथ का ही कोर्स है, इसमें आपको सारा एप्टीट्यूड एक साथ कवर हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर लगा दिया IFAS thirty coupon code. Apply करने के बाद केवल ओनली सिक्स डबल नाइन में आपको ये कोर्स यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से जाके अवेल कर लो, क्योंकि हमने ये जो क्लासेस हैं ऑलरेडी ये स्टार्ट कर दी हैं। तो आप बाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर इसको अवेल कर सकते हो, ठीक है। तो इतना कर लेना और फिर सुबह साढ़े ग्यारह बजे आप लोग वहाँ पर ज्वाइन हो जाना। ज्वाइन होने के लिए क्या करना है, ये आपको क्या करना है, <clears throat> यहाँ पर देखो सेक्शन पे माई कोर्सेज, जो कोर्स आप परचेज करते हो वो आप कहाँ दिखेगा, माई कोर्स वाले सेक्शन पे आपको दिखने वाला है। यहाँ पर लिखा है नो लाइव सेशन अवेलेबल, क्योंकि अभी आज का क्लास हो चुका है।
कल सुबह पहले देखो माई लर्निंग्स पे जाके यहाँ पर ये जो जितने भी एक्टिवेटेड कोर्स आपने परचेज़ किए हैं वो यहाँ पर दिख जाएंगे। जैसे कि मैंने परचेज़ किया है CSIR NET aptitude live online course 16 सितंबर, इसको क्लिक किया तो यहाँ पर live class session starting soon लिखा है। सुबह साढ़े ग्यारह बजे एक्टिवेट हो जाएगा, यहीं पे जाके क्लिक करना और वो क्लास आपको वहाँ पर दिख जाएगी। बाकी आपको जो रिकॉर्डेड लेक्चर है, जो भी लाइव क्लास में हम लोग पढ़ाते हैं, उसका जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो भी आपको क्लास के बाद मिल जाता है। कहाँ पर? लेक्चर्स वाले सेक्शन में, इस तरह से लाइव ऑनलाइन क्लास, इसको क्लिक किया, देखो ऑलरेडी जैसे कि मैंने कहा तीन क्लास हो चुके हैं, तो ये तीन क्लास की जो रिकॉर्डिंग है यहाँ पर मौजूद है। ठीक है, तो आप यहाँ से इसको अवेल कर लेना। तो मिलते हैं हम लोग लाइव क्लास के अंदर। बाकी हमारा चार बजे यहाँ पर वाई टी सेशन भी होता है, तो वहाँ भी आप जुड़ सकते हैं। मिलते हैं, till then thank you so much guys and happy learning and have a great day.